Hi everyone, welcome to Samajho Learning. This is Rohit Dagar. SPR को हम कंटिन्यू कर रहे हैं और यहाँ पर हम प्लेसेस इन न्यूज़ डिस्कस करेंगे इस लेक्चर में। प्लेसेस इन न्यूज़ को मल्टीपल पार्ट्स में करेंगे। सबसे पहले हम जो वर्ल्ड के इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं उनको कवर करते हैं इन अ फ्यू पार्ट्स, फिर हम इंडियन इंपॉर्टेंट प्लेसेस को भी कवर करेंगे। मैपिंग बेसिकली हमें करनी है। ऑल्दो मैंने मैपिंग की एक काफ़ी एक्सटेंसिव सीरीज़ बना रखी है जो कि यूट्यूब पे भी अवेलेबल है, एस एम पी के अंदर भी मैपिंग एक्सटेंसिवली कवर की हुई है। अब अगर आप उनको डिटेल में एक बार देखना चाहते हो तो I would recommend कि उसको पहले पढ़ लो। उसके बाद यहाँ पर हम पिछले एक साल में जो जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ में रहे हैं प्लेसेस उनको कवर करेंगे। तो this will be an add on feature after those particular videos that we have covered for mapping in the geography series. यहाँ पर सबसे पहले हम अफगानिस्तान से शुरू करेंगे। मैं इस वाली वीडियो में सेंट्रल एशियन रीजन को, मिडिल ईस्ट को, इन पर्टिकुलर एरियाज़ को ज़्यादा कवर करना चाहता हूँ because Afghanistan से मैं शुरुआत करना चाहता हूँ। रिसेंटली न्यूज़ में बहुत ज़्यादा है और इसको काफ़ी ज़्यादा एक्सटेंसिवली न्यूज़ में कवर किया जा रहा है। थोड़ा बहुत हम देख लेते हैं अफगानिस्तान के ऊपर मैंने अभी वीडियो डाली नहीं है तो सोचा कि इसी में काफ़ी कुछ डिस्कस कर लेते हैं मैपिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से। देखो, अफगानिस्तान में आप जानते ही हो that the US has decided and of course they have withdrawn their forces from Afghanistan. 20 सालों की जो इनकी एक लड़ाई चल रही थी जिसमें शुरुआत हुई बाय फाइंडिंग ओसामा बिन लादेन और फिर उसके बाद रिमूविंग तालिबान, फिर रिमूविंग टेररिज्म, उसके बाद वो इतनी ज़्यादा खिंचती चली गई that eventually they decided that all their objectives have been achieved. The US president said that they don't want to fight for a nation that does not want to protect or does not know how to protect themselves and fight for themselves. तो US cannot fight an endless war. इसलिए they decided कि वो विड्रॉ करेंगे। हमें ये देखने को मिल रहा है कि अभी 2021 मिड 2021 में यूएस विड्रॉ करता हुआ आ रहा था, जिसकी वजह से तालिबान को वापस आने का रास्ता मिल गया है। एक तरफ तालिबान नेगोशिएशंस कर रहा था विद the US और नेगोशिएशंस के साथ साथ दे फाउंड सम टाइम। जब यूएस ने डिसाइड किया ठीक है हम एक साल तक आपके ऊपर एयर स्ट्राइक्स नहीं करेंगे, they found time to regroup and reorganize in a way that they could storm into Kabul after the US left significantly. और फिर उन्होंने तख्ता पलट कर दिया है। कू तो नहीं कह सकते इसको, लेकिन फिर भी Taliban has taken over the political and military aspects of Afghanistan completely as of today. अब यहाँ से आगे क्या होता है वो एक अलग कहानी है, बट मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से हम अलग से उसको कवर कर सकते हैं, बट प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से we have to look at the important aspects of Afghanistan जो कि हमें काम आ सकते हैं। सबसे पहले अफगानिस्तान में आप क्या देखोगे, ये एक लैंडलॉक्ड कंट्री है। लैंडलॉक्ड कंट्री क्या होती है, जिसका कोई भी सी या ओशियन का एक्सेस नहीं होता है। चारों तरफ उसके कोई ना कोई और कंट्री है या कोई लैंड सरफेस है उसके बॉर्डर पे, कहीं पे भी उसको पानी का एक्सेस नहीं होता है।
कुछ लोग बोलते हैं कि कैस्पियन सी के आसपास वाली कंट्रीज़ को क्या हम लैंडलॉक्ड बोलते हैं। पॉइंट यहाँ पर यह है कि सी या ओशन का एक्सेस नहीं होना चाहिए। कैस्पियन सी का अगर एक्सेस हो भी गया तो भी लिमिटेड कुछ कंट्रीज़ का ही एक्सेस हुआ, डायरेक्टली आपको ओशन का एक्सेस तो नहीं मिल जाएगा। इसीलिए जनरली हम लैंडलॉक्ड कंट्रीज़ ही बोलते हैं, जो कि कोई छोटी वाटर बॉडी भी अगर उसके बॉर्डर पे है तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। एनीवेज, एक मैं आपको मैप दिखा देता हूँ, इसमें if you are interested तो आप कमेंट सेक्शन में लिखो कि कौन सी कौन सी लैंडलॉक्ड कंट्रीज़ आप यहाँ पे आइडेंटिफाई कर पा रहे हो। Let's see कितने लोगों को ज़्यादा पता है, खुद से इतना ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, कैजुअली थोड़ा बहुत पढ़ते रहा करो इन चीज़ों के बारे में। और अभी आप कमेंट सेक्शन में भी देखोगे, खुद भी आप हेल्प करोगे औरों की, तो एक लिस्ट बनी जाएगी लैंडलॉक्ड कंट्री सब लोग यहाँ पे लिखेंगे। अब Afghanistan is a landlocked country. यहाँ पर एक तरफ आपको दिख रहा है पाकिस्तान बॉर्डरिंग स्टेट है, यहाँ पर India is a bordering state, दूसरा China is a bordering country, Tajikistan, Uzbekistan, Turkmenistan and Iran. यहाँ पर तो नीचे वापस पाकिस्तानी है। अब क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज जो इम्पोर्टेंट कंट्रीज़ हैं उनकी बॉर्डरिंग सराउंडिंग नेशंस पता होने चाहिए। यहाँ पर आप सीक्वेंस अगर याद कर पाओ तो बहुत अच्छी बात है। जनरली जो कन्फ्यूजन आपको होनी है वो तुर्कमेनिस्तान, उज़्बेकिस्तान और ताजिकिस्तान में ही होनी है, बाकी तो आप याद रख ही लोगे। अब इंटरनली अफ़गानिस्तान के अंदर कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट एरियाज़ हैं वो जान लो, because हो सकता है कि आपको एक स्टेटमेंट दे दी जाए कि कोई एक कंट्री आइडेंटिफाई करने के लिए बोला हुआ है, उसके किसी एक रीजन के बारे में आपको बताया हुआ है, तो आप इन रीजन्स के बेसिस पे अफ़गानिस्तान को आइडेंटिफाई कर पाओ, ये ज़रूरी है। कांदाहार ज़्यादातर लोग जानते हैं, कांदाहार हाईजैक इंडियन एयरलाइंस के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत पुरानी बात हो गई, लेकिन फिर भी कांदाहार न्यूज़ में बहुत रहता है। उसके बाद ज़रांज निरमूज़ एरिया में ये आपको ध्यान होना चाहिए, फ़रा याद होना चाहिए because यहाँ पर देलाराम है और चाबहार से ज़रांज देलाराम हाईवे इंडिया ने बना के दिया है, ईरान को भी थोड़ा बहुत बना के दिया है। अफ़गानिस्तान के लिए बहुत सिग्निफिकेंट रहा है ये, because Afghanistan को पाकिस्तान पे डिपेंडेंट नहीं होना पड़ता इसकी वजह से, और वो चाबहार पोर्ट को यूज़ कर सकते हैं, उनको सी का एक्सेस मिल जाएगा कि ये लैंडलॉर्ड कंट्री है। इंडिया के रिलेशंस अच्छे हो जाएंगे अफ़गानिस्तान से इसकी वजह से, ये सोच के बनाया गया था। ऑल्दो अब तालिबान के आने से कुछ कुछ गड़बड़ हो रही है, बट हमारा जो ऑब्जेक्टिव था of building this highway was to give Afghanistan fair access, more options to be accessible to other countries for trade. India के लिए भी ट्रेड के लिए एक्सेसिबल हो अफगानिस्तान। और ज़ेरांज देलाराम आगे हमें सेंट्रल एशिया के तो नहीं चाहिए, because Afghanistan के अंदर road infrastructure is very poor और तालिबान का एक्सेस रहता है सराउंडिंग, पहले भी रहता था सराउंडिंग डिस्ट्रिक्ट्स में, तो it was very difficult to access, safe नहीं था सेंट्रल एशिया। तो वो जो एक्सेस था वो तो अलग ही था हमारा ईरान के थ्रू, चाहे I N S T C की बात कर लो आप। अब एनीवेज यहाँ पर हमें हेरात पता होना चाहिए। इधर नोटिस करो मज़ार शरीफ, ये आपको ज़रूर पता होना चाहिए। ये जगह है कुंडूज़, ये आपको पता होना चाहिए, this is कुंडूज ये ग्रीन वाला जो डिस्ट्रिक्ट आपको दिख रहा है यहाँ पर, बीच में काबुल तो है ही, कैपिटल सिटी ऑफ अफ़गानिस्तान। उसके साथ साथ आपको यहाँ पे जलालाबाद पता होना चाहिए, गजनी पता होना चाहिए, और काबुल के जस्ट साइड में ही थोड़ा सा ऊपर यहाँ पर बगराम एयरफील्ड थी जो कि बहुत ज़्यादा न्यूज़ में आई थी, तो आपको बगराम के बारे में पता होना चाहिए। अगर आपको बगराम नाम दिखाई दिया प्रीलिम्स में तो सोचना नहीं है कि कौन सी कंट्री की बात हो रही है या किस कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही है। ये एयर स्ट्रिप यूएस और नाटो फोर्सेस यूज़ कर रही थी यहाँ पर, और यहाँ पर न्यूज़ बहुत ज़्यादा रही थी where a lot of Afghanis nationals were trying to run away क्योंकि they were fearing for their family's life. अब तालिबान की वजह से ऐसा हो रहा था, तो इस एयर स्ट्रिप के पास में, एयरपोर्ट के पास में काफ़ी ज़्यादा भीड़ थी, रेफ्यूजी क्राइसिस बनने की यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ आ रही थी। अब यहाँ पर आपको इस रीजन में पंजशीर वैली के बारे में पता होना चाहिए, because अभी एक सिविल वॉर शुरू हो गई है एक तरीके से अफगानिस्तान के अंदर। तालिबान ने तो ओवरटेक कर लिया है, और तालिबान ने ओवरटेक करके जो इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ अफ़गानिस्तान था उसको इस्लामिक एमिरेट ऑफ अफ़गानिस्तान बना दिया है। उन्होंने रिपब्लिक स्टेटस इसका रिमूव कर दिया है और ये कह रहे हैं कि हम शरिया लॉ के अकॉर्डिंगली इस कंट्री को चलाएंगे। पंजशीर वैली में रेजिस्टेंस फोर्सेस अभी हैं जो कि सिविल वॉर जिन्होंने शुरू की है, they are fighting the Taliban, और इनका अभी स्ट्रॉन्ग होल्ड है। आगे क्या होता है वो देखते हैं, बट पंजशीर वैली न्यूज़ में बहुत ज़्यादा आ रहा है फ़िलहाल, क्योंकि यहाँ पर resistance forces are fighting the Taliban, they are trying to push the Taliban backwards, और ये काबुल के काफ़ी पास में है, काबुल से बहुत नज़दीक है, hardly a few hundred kilometres northwards of Kabul. और पंजशीर वैली की मैंने बात की है तो कोई माउंटेन रेंज भी होगी। यहाँ पर एक बहुत सिग्निफिकेंट माउंटेन रेंज है, it is this region, this is known as the Hindu Kush mountain range. Hindu Kush नाम इसलिए है because पुराने टाइम में इंडस रिवर को हिंदू रिवर के नाम से बोला जाता था, फिर सिंधु रिवर बोलने लग गए थे, तो Hindu Kush which is westward of the Indus river. अब Hindu Kush mountain range important इसलिए है because Pamir north से निकल के अफगानिस्तान की तरफ जा रही है, थोड़ा सा पाकिस्तान में भी रीजन आता है। उसके अलावा यहाँ पर इम्पॉर्टेंट बात यह है कि हिंदू कुश के अंदर एक ऐसी पीक है which is the highest mountain peak outside of the Himalayas in the entire world. ये पाकिस्तान में थोड़ा इस रीजन में है, इसका नाम है Tirich Mir. Tirich Mir roughly about 7,708 meters is a very very high mountain and it is the highest mountain outside the Himalayas in the world. बाकी जो भी मेजर पीक्स हैं वो तो हिमालयाज़ के अंदर ही आप जानते हो। एक बार मैं आपको हिंदू कुश माउंटेन और क्लैरिटी के साथ दिखा देता हूँ। ये आप जानते हो, this is the Indian region, इंडिया में आप थोड़ा नॉर्थ वेस्ट की तरफ जाओगे, ताजिकिस्तान में आपको यहाँ पर centre of your screen you will find the Pamir knot. Pamir knot से थोड़ा सा साउथ वेस्ट की तरफ आप मूव करते हुए आओगे तो ये this entire range, this is the Hindu Kush mountains. और देखो अभी हम अफगानिस्तान के ऊपर आ गए हैं, this is Afghanistan. और अफगानिस्तान का जो नॉर्थ ईस्ट पोर्शन है यहाँ पर आपको काफ़ी रगड टेरेन दिखाई देगा, काफ़ी माउंटेनियस रीजन दिखाई देगा। ये पूरा region is the Hindu Kush mountains. और देखो यहाँ पे आपको बगराम भी दिखाई दे रहा है। बगराम में अगर हम जूम करके अंदर जाएंगे तो eventually we'll find the airport, the Bagram airfield, air strip, जो अभी अबैंडन कर दी है यूएस ने और नाटो फोर्सेस ने, और यहाँ पे अभी तालिबान का कब्ज़ा है। ये एक छोटी सी वैली है और इसी वैली में आपको नीचे जाओगे तो काबुल भी दिखाई देगा। ये काबुल है। अब काबुल सिटी वाली वैली में ही नॉर्थवर्ड्स थोड़ा सा हट के यूएस ने बगराम एयरफील्ड बनाई थी, because city के बहुत पास ये बनाना नहीं चाहते थे, which is a good decision also, but ऐसे ही जनरली होता है। अब यहाँ पर सराउंडिंग जो माउंटेन्स हैं ये सभी हिंदू कुश माउंटेन्स में ही काउंट होते हैं। थोड़ा सा आपको आइडिया रहेगा कि कौन से माउंटेन रेंजेस किस तरफ से आ रही हैं तो सही रहेगा। इंडिया की तो हम मैपिंग कर ही चुके हैं, उसमें माउंटेन रेंजेस हम मल्टीपल टाइम्स देख चुके हैं बहुत सारी वीडियोज़ में। हिंदू कुश जनरली कवर इसलिए नहीं करते हैं because उस टाइप की न्यूज़ नहीं आती थी, बट अभी न्यूज़ आ रही है। पंजशीर भी न्यूज़ में है तो हमने हिंदू कुश भी कवर कर लिया है। अफगानिस्तान के बारे में आप कुछ चीज़ें जान सकते हो कि पॉपुलेशन लगभग तीन करोड़ के आसपास है। जो मेजॉरिटी यहाँ पर ट्राइब्स हैं, एथनिक ट्राइब्स, वो पश्तून्स हैं, ताजिक्स हैं, हज़ाराज हैं, उज़्बेक्स हैं। जो उज़्बेक हैं वो उज़्बेकिस्तान वाले रीजन के सराउंडिंग में हैं, जो ताजिक लोग हैं वो ताजिकिस्तान के सराउंडिंग में हैं, उसके अलावा पश्तून्स हैं, हज़ाराज भी हैं। अब जो ये एथनिक कम्युनिटीज़ हैं इसमें 99.7% पीपल आर मोस्टली मुस्लिम्स, तो मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्री है। और हमेशा से अफगानिस्तान हैज़ बीन फेमस और इनफेमस फॉर एक्सट्रीमिज्म, टेररिज्म यहाँ पे देखने को मिला है, पॉवर्टी यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, चाइल्ड मैल न्यूट्रिशन की वजह से काफ़ी न्यूज़ में रहता है, करप्शन की वजह से बहुत न्यूज़ में रहता है। तो जितना भी एफर्ट यहाँ पे नाटो फोर्सेस, यूएस ने लगाया, इंडिया ने भी जो एफर्ट लगाया, काफ़ी तो करप्शन में यहाँ पैसा चला जाता है। And Afghanistan is a member of the United Nations, it is a member of the Organisation of Islamic Cooperation, the South Asian Association for Regional Cooperation, SAARC का भी मेंबर है, ग्रुप ऑफ 77 का मेंबर है, इकोनॉमिक कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर है, ये नॉन अलाइन्ड मूवमेंट का भी मेंबर रहा है शुरू से। अब यहाँ पर बहुत सारी रिवर्स भी हैं, बेसिन्स भी हैं, उसके बाद भी काफ़ी सूखा यहाँ पे रहता है, ड्राउट सिचुएशन रहती है, because यहाँ से ही आपको मिडल ईस्ट वाला जो पोर्शन है वो शुरू होता दिखाई देता है। वेस्ट एशियन जो आपको ड्राइनेस है, मानसून क्लाइमेट वहाँ तक नहीं पहुँच पाता है, और उसके अलावा ज़्यादा यहाँ पे प्रेसिपिटेशन नहीं हो पाती है, इसलिए थोड़ा ड्राइनेस आपको देखने को मिलती है। सिस्ता बेसिन यहाँ पर है, अमू दारिया, हरी रोड, हेलमंद रिवर, काबुल रिवर, ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इनको ज़रूर ध्यान रखना। काबुल रिवर तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
और ये बात तब हुई थी जब अफ़गानिस्तान में रिपब्लिक आर्किटेक्चर था, प्रॉपर गवर्नमेंट थी, तब इंडिया के साथ ये बातें हुई थी और तब शहतूत डैम के लिए फाइनली अग्रीमेंट हुआ था, इंडिया बना के देगा। तो basically this is on the Maidan river tributary of Kabul river, ये आप ध्यान रखना। अब अफ़गानिस्तान पे काफ़ी डिस्कशन हो गई है, तो अब आगे बढ़ते हैं, सेंट्रल एशियन रीजन पे आ जाते हैं। ऑल्दो हमने मैपिंग यहाँ की कवर की हुई है, लेकिन Kyrgyzstan स्पेसिफिकली न्यूज़ में काफ़ी ज़्यादा था। रीज़न ये है कि Kyrgyzstan में कुछ स्ट्रीट प्रोटेस्ट हो रहे थे और इसकी वजह से रिसेंट जो पार्लियामेंट्री इलेक्शन की वजह से यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट हुए हैं। ऑपोजिशन ने बोला है कि जो वोटिंग हुई है वो गलत से हुई है, it was rigged, the system was rigged, तो उसकी वजह से थोड़ा परेशानी यहाँ पर देखने को मिल रही थी। This is the only democracy in the Central Asian region, इस वजह से आप इसको ध्यान रख सकते हो। कैपिटल इसकी बिश्केक है। यहाँ पर देखो कैपिटल नॉर्थ टू साउथ और west to east Central Asian region की अरेंज करनी आपको आनी चाहिए। कमेंट सेक्शन में लिख दो, कोई लिखेगा तो बाकी लोग भी उसको पढ़ लेंगे, उससे आसानी होगी। मैंने ऑलरेडी ये कवर किया हुआ है in the Central Asian video for mapping geography section में। कंट्रीज जनरली यहाँ पर कौन सी कौन सी आती हैं, देखो एक तो कजाकिस्तान हो गया, उज़्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, Kyrgyzstan और ताजिकिस्तान। यहाँ पर अभी अफ़गानिस्तान ने पढ़ा है, उसके साथ कौन सी कौन सी सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ के बॉर्डर आ रहे हैं, देखो ताजिकिस्तान का आ रहा है, उज़्बेकिस्तान का आ रहा है और तुर्कमेनिस्तान का आ रहा है। ये तीन कंट्रीज सेंट्रल एशियन रीजन में इनके बॉर्डर आ रहे हैं अफ़गानिस्तान के साथ। Kyrgyzstan का कोई भी बॉर्डर अफ़गानिस्तान के साथ नहीं है, कजाकिस्तान का भी कोई भी बॉर्डर अफ़गानिस्तान के साथ नहीं है। उज़्बेकिस्तान का देखो कैस्पियन सी पे कोई भी शोर नहीं है, ये ध्यान रखना है आपको। और Kyrgyzstan और ताजिकिस्तान कजाकिस्तान के बॉर्डर यहाँ पर चाइना के साथ भी लगते हैं और उज़्बेकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान का कोई भी बॉर्डर चाइना के साथ नहीं लगता है। इंडिया के साथ किसी भी सेंट्रल एशियन कंट्री का कोई भी बॉर्डर नहीं है, क्योंकि बीच में अफ़गानिस्तान आ जाता है। यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि Caspian Sea, the elephant in the room, बहुत बड़ी लेक, द बिगेस्ट लेक, और एरल सी आपको ध्यान रखना है। लेक बलकश आपको यहाँ पर याद रखनी है। ये इंपॉर्टेंट लेक्स हैं इस एरिया की। बस ये ध्यान रखना, लेक बलकश पूरी कजाकिस्तान के अंदर है, Aral Sea shared between Uzbekistan and Kazakhstan. Caspian Sea काफ़ी सारी कंट्रीज़ के यहाँ पे शोर्स आते हैं, वो भी हम देखते हैं। Basically the Caspian Sea is surrounded by Kazakhstan, anti clockwise चलते हैं। रशिया, रशिया भी कैस्पियन सी पे आता है, ये ज़रूर ध्यान रखना। उसके बाद जॉर्जिया नहीं आता है, Azerbaijan यहाँ पर आपको दिखाई देगा, आर्मेनिया नहीं आता है, ईरान का शोर यहाँ पे आपको दिखाई देगा, तुर्कमेनिस्तान है, उज़्बेकिस्तान नहीं आता है। ध्यान रखना Kazakhstan, Russia, Azerbaijan, Iran, Turkmenistan, ये सराउंडिंग कंट्रीज़ हो गई हैं। जॉर्जिया, आर्मेनिया, उज़्बेकिस्तान नहीं आते हैं, ये आप ध्यान रखोगे। टर्की तक तो आपको ध्यान ही होगा कि टर्की कैस्पियन सी पे लगता ही नहीं है, टर्की का तो रीजन ही अलग हो गया। हमें ब्लैक सी और एगन सी, मेडिटेरेनियन सी की बात करनी है, हमें कैस्पियन सी की बात ही नहीं करनी टर्की के लिए। अब इस रीजन में एक और बहुत ही सिग्निफिकेंट न्यूज़ थी पिछले एक साल में, उस पर अगर आपने ध्यान दिया होगा तो आपको ये रीजन ज़रूर देखा होगा, which is the Armenia and Azerbaijan region. इन दोनों के बीच में एक फुल स्केल वॉर हुई है पिछले एक साल में। अब इसके रीज़न क्या थे? बेसिकली यहाँ पर एक रीजन है, ये वाला पोर्शन आप ध्यान से देखोगे तो आपको ये रीजन दिखाई देगा, ये डिस्प्यूटेड लैंड जिसको कहते हैं कि इसकी वजह से ही Azerbaijan और आर्मेनिया के बीच में प्रॉब्लम्स आ रही हैं पिछले तीस सालों से हैं और अभी जाके ये रिजॉल्व हुई हैं, फोर्सफुली हुई हैं। टाइमलाइन मैं आपको बता देता हूँ ताकि आपको याद रह पाए। देखो, इस रीजन को हम बोलते हैं दी नागोर्नो काराबाख रीजन। सबसे पहली बात, नागोर्नो काराबाख रीजन एक ऐसी जगह है जो कि यूएसएसआर के डिसइंटीग्रेट होने के बाद जब ये कंट्रीज़ बनी थी, बेसिकली Azerbaijan, आर्मेनिया, ये सोवियत से ही तो टूटी थी। अब ये बनने के बाद सभी कंट्रीज़ के आपस में जब कंट्रीज़ बन के ये डिवाइड हो रहे थे, बॉर्डर्स डिफाइन हो रहे थे, तो नागोर्नो काराबाख एक ऐसा रीजन था जो कि मिला Azerbaijan को, लेकिन इसकी जो पॉपुलेशन है वो आर्मेनियन डिसेंट की ज़्यादा है। अब आर्मेनियन एथनिसिटी की ज़्यादा मेजॉरिटी पॉपुलेशन होने की वजह से उनकी जो इंक्लिनेशन थी अर्ली नाइनटीन नाइन्टीज़ में वो आर्मेनिया की तरफ थी। 88 से ये बात चल रही थी कि इसको जब डिसइंटीग्रेट अगर होता भी है या थोड़ा इसको प्रो आर्मेनिया रखा जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, ये Azerbaijan को मिल गया था। फिर अर्ली नाइन्टीज़ में इन्होंने लड़ाई भी लड़ी है। आर्मेनिया ने जो यहाँ के मेजॉरिटी आर्मेनियंस थे इस काराबाख रीजन में, इनको काफ़ी सपोर्ट किया बाहर से और इनको बोला कि आप रिवोल्ट करो अगेंस्ट Azerbaijan, और फिर धीरे धीरे ये Azerbaijan से दूर होता चले गए लोग। और फिर रशिया को इंटरवीन करना पड़ा इस वॉर के बीच में, और रशिया ने बोला कि हम अपनी पीस कीपिंग फोर्सेज यहाँ पे लगा देते हैं, आप लोग दोनों चुपचाप बैठो। धीरे धीरे छोटे मोटे सीज़ फायर चलते रहे, बट इवेंचुअली 2020 में एक फुल स्केल वॉर वापस आई Azerbaijan आर्मेनिया के बीच में। Azerbaijan ने आर्मेनिया को हरा दिया, मैसिवली डिफीट किया, बहुत रैपिडली डिफीट किया। टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट उनकी काफ़ी बेटर थी, ड्रोन्स उन्होंने काफ़ी यूज़ किए, Armenia was not expecting that. और Azerbaijan ने मोस्टली जो रीजन्स हैं ये ये वापस ले लिए। यहाँ पर आपको कुछ रीजन ऐसे भी दिखाई देंगे जो कि ये रेड वाले हैं, ये वो रीजन है जो कि Azerbaijan की टेरिटरी आर्मेनिया ने ऑक्यूपाई कर रखी थी पहले। ये ग्रीन वाले वो रीजन है जो कि आर्मेनिया की टेरिटरी Azerbaijan ने ऑक्यूपाई कर रखी थी पहले। बट अभी स्टेटस को ये है that ceasefire has been achieved, क्योंकि जनरली आजकल वॉर्स में क्या होता है कि फटाफट सीज़ फायर हो जाता है, इंटरनेशनल मीडिएशन हो जाती है, यूएन बीच में आ जाता है, और जो कंट्री ग्राउंड गेन कर लेती है फटाफट वो फिर विनर ही डिक्लेयर हो जाती है।
तो Nagorno Karabakh region, Azerbaijan, Armenia ज़रूर ध्यान रखना। Azerbaijan Caspian सी पे खुलता है, आर्मेनिया नहीं खुलता है। जॉर्जिया एक ऐसी कंट्री है जिसका बॉर्डर दोनों कंट्री से लगता है। ईरान एक ऐसी कंट्री है जिसका बॉर्डर दोनों कंट्री से लगता है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे रशिया का बॉर्डर है Azerbaijan के साथ, टर्की का बॉर्डर है आर्मेनिया के साथ। Next we have to look at the Iranian region. Basically हम अफगानिस्तान के वेस्टवर्ड रीजन में आए हैं। अफगानिस्तान के वेस्ट में बॉर्डर हमने देखा था कि ईरान का है। अब ईरान में न्यूज़ ये आई थी रिसेंटली कि यहाँ पर नतांज नाम की जगह पे एक अंडरग्राउंड यूरेनियम फैसिलिटी में, न्यूक्लियर फैसिलिटी में फायर ब्रेकआउट हो गया था। यहाँ पर अंडरग्राउंड यूरेनियम फैसिलिटी में यूरेनियम एनरिचमेंट प्लांट है, ये जो रेड वाले रीजन आपको दिख रहे हैं, Fordow and Natanz are uranium enrichment plants. यहाँ पर आपको तेहरान, अराक और इस्फान दिखाई देगा। यहाँ पर रिसर्च रिएक्टर्स हैं। अर्दकन है, यहाँ पर येलो केक मिलता है, एक चीन है, एक सगेंड है। यहाँ पर आपको यूरेनियम माइंस मिलेंगे ईरान के अंदर। ये बेसिकली, और उसके बाद आप बॉशर देखो, आप डरकवान देखो, यहाँ पर आपको न्यूक्लियर पावर प्लांट्स मिलेंगे या प्लांट बन रहा है डरकवान में। ये आपको याद नहीं रखने हैं, नतांज बस याद रखना कि अगर बात आती है तो आपको ईरान के बारे में सोचना है और ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के बारे में सोचना है। ये वो फैसिलिटीज़ हैं जो कि 2015 ईरान न्यूक्लियर डील के accordingly international atomic energy agency जो है IAEA, ये मॉनिटर करती है इन रीजन्स को। तो 2015 ईरान न्यूक्लियर डील, उसके अकॉर्डिंगली ये लोकेशंस, जिसमें से नतांज अगर आप याद रख लो, more than enough. Next we move on to the Red Sea and the Middle East region. Middle East इस बार बहुत ज़्यादा न्यूज़ में नहीं था, ज़्यादा न्यूज़ में the Red Sea, the Bab el Mandeb region, उसके साथ साथ सुएज कैनाल, ये रीजन न्यूज़ में ज़्यादा थे। और उसके बाद इसराइल वाला था, वो अभी हम आगे देखेंगे। अब यहाँ पर रेड सी जो पोर्शन है, this is on the westward side of the Arabian Sea, eastward basically south east of the Suez Canal और the Mediterranean Sea you can say. यहाँ पर आपको गल्फ ऑफ अकाबा दिखेगा, ये सुएज का गल्फ है, ये रेड सी हो गया बीच वाला रीजन। यहाँ पर आपको बबल मंदाब दिखाई देगा और ये आपका गल्फ ऑफ एडन है। This region is known as the Bab el Mandeb region. अब बबल मंदाब के थ्रू आप जब गल्फ ऑफ एडन में आ जाओगे, उसके बाद आप इंडिया की तरफ आ सकते हो through the Arabian Sea. Red Sea की खासियत ये है कि लगभग 40-50 साल पहले ये फॉर्म हुआ था, it is one of the most recent oceanic developments that have happened, और ये हुआ था because of the development of a rift valley. जब ओशन सी फ्लोर स्प्रेडिंग होती गई तो यहाँ पर ये सी के लिए जगह बन गई। ये न्यूज़ में इसलिए था, एक तो सुएज कैनाल क्राइसिस की वजह से, दूसरा कि एक ईरानियन फ्रेट जा रहा था यहाँ से, फ्रेटर था बेसिकली, और उसको इसराइल ने अटैक कर दिया था। इसराइल ने बोला कि हमारे ऊपर भी ईरान ने काफ़ी किए अटैक्स पिछले काफ़ी टाइम में, तो हम उसका बदला ले रहे हैं, इसलिए न्यूज़ में आया था। एक और चीज़ यहाँ पे आप नोटिस कर सकते हो कि ऐसी कौन सी कंट्रीज़ हैं जो कि रेड सी में अपनी शोर रखती हैं। This is the Saudi Arabia, Yemen, जिसमें सना रीजन न्यूज़ में रहा था हाउथी रेबल्स की वजह से। उसके बाद देखो एरिट्रिया है, मैं सोमालिया को काउंट नहीं कर रहा हूँ because वो तो गल्फ ऑफ एडन में खुल रहा है। एरिट्रिया के बाद देखो यहाँ पे सूडान है, इजिप्ट है। अब आप काउंट करोगे you will find out Saudi Arabia एक हो गया, यमन दो हो गया, जिबूती तीन है, एरिट्रिया चार है, सूडान पाँच है, इजिप्ट छः है। टोटल छः कंट्रीज़ यहाँ पर रेड सी के अंदर अपनी शोर रखती हैं, they open up into the Red Sea. उसके बाद हमें यहाँ पर देखना है the Suez Canal, which is the connecting link between the Red Sea and the Mediterranean Sea. Suez Canal बताने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, न्यूज़ में बहुत ज़्यादा था। एवर गिवन, मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बनाई थी कुछ टाइम पहले, अगर आप देखना चाहो तो आप देख सकते हो। Just search Samajho Learning and Suez Canal, you will find the video. इस पर प्रॉब्लम ये थी कि एवर गिवन एक फ्रेट था, प्राइवेट फ्रेट था, और वो कुछ हवा चलने की वजह से फंस गया था, और जब फंसा इस तरीके से था इस रीजन में कि उसने वाटर वे को ब्लॉक कर दिया था, तो और जो फ्रेट्स थे वो मूव नहीं कर पा रहे थे, तो एक बहुत ही क्राइसिस, अनएक्सपेक्टेड क्राइसिस बन गया था, जिसकी वजह से यहाँ पर बहुत सारे फ्रेट, बहुत सारी वेसल्स ब्लॉक हो गई थी और एक ट्रैफिक जैम लग गया था। पहली बार ऐसा देखने को मिला हमें इस दुनिया में, मतलब हमें इस ज़िंदगी में। बट एनीवेज, यहाँ पर हमें जानना यह है कि गल्फ ऑफ सुएज से सुएज कैनाल की शुरुआत हो रही है। यहाँ पर आपको लिटिल बिटर लेक दिखाई देगी, ग्रेट बिटर लेक दिखाई देगी, और सुएज कैनाल का जो दूसरा एंड है यहाँ पे पोर्ट सैड है, which is on the Mediterranean Sea side, और इसको क्रॉस किया जाता है to avoid the longer route which is across the entire Africa, और साउथ अफ्रीकन रीजन से होकर ना आना पड़े, इसलिए सुएज कैनाल से जनरली फ्रेट्स और जो वेसल्स हैं जाती हैं। यहाँ पर ये वाला अगर आप रीजन देखोगे, this is lake Timsah, और ये जो आपको छोटा सा बाईपास दिखाई दे रहा है इसको बोलते हैं हम एल बला बाईपास। तो El Bala, Timsah, Great Bitter, Little Bitter अगर आपको देखें समझ जाना सुएज कैनाल की बात हो रही है। पोर्ट साइड अगर आपको दिखता है तो भी आपको समझ जाना है। कुछ अगर आपको पॉइंट्स याद रखने हो जो कि स्टेटमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से दिया जा सकता है कि it is a human made waterway just like the Panama Canal, याद रखना। It is the world's most heavily used shipping lane. Uh, it is carrying over 12% of the world uh, trade by volume.
1869 में बना था शॉर्टकट बनाने के लिए, डेढ़ सौ साल पुरानी कैनाल है और ब्रिटिश और फ्रेंच इंटरेस्ट यहाँ पे हमेशा से रहे हैं। इसको नेशनलाइज कर दिया गया था 1956 में। ये सब मैंने अलग से सुएज कैनाल वाली वीडियो में भी किया, लेकिन ये दो तीन पॉइंट्स अगर आपको याद रहेंगे, अगर कोई क्वेश्चन आता भी है तो स्टेटमेंट के बेसिस पे भी आप आराम से सॉल्व कर सकते हो। सना के बारे में यहाँ पर न्यूज़ ये थी कि हाउती रेबल्स सऊदी के साथ इनका प्रॉब्लम तो है ही। हाउती रेबल्स ने जो प्रॉपर गवर्नमेंट थी येमेन की उनको हटा रखा है सना से, वो एडन चले गए हैं, वहाँ से गवर्नमेंट रन कर रहे हैं। जो मेन कैपिटल है, सबसे बड़ी सिटी है, वो रेबल्स के हाथ में है। और एक तरफ से सऊदी इनके ऊपर एयर स्ट्राइक्स करता है हाउती रेबल्स के ऊपर, क्योंकि हाउती रेबल्स ड्रोन अटैक्स करते हैं सऊदी के ऊपर, तो इसलिए न्यूज़ में था। उसके बाद हम आते हैं वेस्ट एशियन रीजन में, स्पेसिफिकली इसराइल और लेबनान, जो कि अचानक से न्यूज़ में आया, जबकि इसका कोई मतलब नहीं होता हर साल न्यूज़ में आने का। सीरिया इस बार न्यूज़ में नहीं था, इराक इतना न्यूज़ में नहीं था जो कि डिस्कस किया जाए, जॉर्डन इतना खास न्यूज़ में नहीं था। सऊदी अरेबिया एक अमीर देश है तो वो न्यूज़ में रहता ही है किसी ना किसी रीज़न से, बट हमें स्पेसिफिकली इसराइल और लेबनान देखना है। सबसे पहले लेबनान, लेबनान में बेरूत कैपिटल सिटी बिल्कुल सी पोर्ट पे है, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में अचानक से आया था अनएक्सपेक्टेड वे में, because there was a huge explosion on the sea port of Beirut. यहाँ पे there was रफली about 2750 tons of uh, ammonium nitrate, which is kind of an explosive. It was uh, kept unsafely on the port और वो एक्सप्लोड हो गया था। तो हमें याद रखना है कि it is the largest city, the capital city of Lebanon. और uh, अगर आपसे ये पूछा जाए क्वेश्चन में, जनरली कॉन्टेक्स्ट बिल्ड करने के लिए पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सी सिटीज़ ऐसी हैं जो कि सी पोर्ट जिनका नहीं है या सी पे नहीं है, तो ध्यान रखना बेरूत सी पे है। UPSC अगर पूछेगा कुछ तो it is a very well thought of and design paper, तो कोई कॉन्टेक्स्ट के साथ ही चीज़ होती है। अगर कोई चीज़ का कॉन्टेक्स्ट साल में नहीं है तो आपको ज़बरदस्ती पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, कुछ ना कुछ रीज़न होगा, until unless it is a pure static concept जो कि कहीं से भी आ सकता है। अगर करंट अफेयर्स रिलेटेड कुछ आपसे डेवलप किया जा रहा है स्टैटिक कॉन्सेप्ट, तो उसको ये ध्यान रखना कुछ कॉन्टेक्स्ट होना ज़रूरी है, तभी हम प्लेसेस इन न्यूज़ पढ़ते हैं। जैसे कि बेरूत का कोई बहुत बड़ी सिग्निफिकेंस नहीं है, बट यहाँ पे एक छोटा सा कॉन्टेक्स्ट ही बन सकता है कि सी पोर्ट पे है, it is the capital city of Lebanon, इसको अरेंज करने के लिए बोल सकते हैं विद टू और थ्री नेबरिंग कंट्रीज़ की जो सिटीज़ वगैरह हैं। एनीवेज, इसराइल न्यूज़ में काफ़ी ज़्यादा था because of the Israeli Palestinian conflict. आपने वीडियोस देखी होंगी, मैंने भी इसके ऊपर एक वीडियो बनाई थी कि कॉन्फ्लिक्ट क्या है, यूट्यूब पे अवेलेबल है। और पैलेस्टीन के साथ इनका हमेशा से जो प्रॉब्लम चलती आ रही है मैंने डिटेल में डिस्कस की है, तो अभी उसको ज़्यादा डिटेल में डिस्कस करने की ज़रूरत है नहीं। वैसे इसकी हम मैपिंग देखते हैं। यहाँ पर आपको ये गाज़ा स्ट्रिप दिखेगी, ये वेस्ट बैंक दिखेगा, यहाँ पर गोलन हाइट्स भी है नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में on the border of Syria. अब यहाँ पर आपको जो और एक दो चीज़ें ऑब्जर्व करनी है वो ये है, this is the Dead Sea, this is the Sea of Galilee. इन दोनों के नाम याद रखना। This is nothing but the Dead Sea और ये है सी ऑफ Galilee. अब सी ऑफ गैलीली न्यूज़ में इसलिए था because यहाँ पे वाटर लेवल्स इंक्रीज़ हो गए हैं, बारिश थोड़ी ज़्यादा हो गई होगी, काफ़ी सालों से यहाँ पे वाटर लेवल डिक्रीज़ हो रहे थे, तो न्यूज़ में आया था। This is kind of an indicator कि इसराइल में वाटर क्राइसिस कितना बढ़ गया है, कि कम है। इसराइल में पानी के बहुत इश्यूज़ हैं, इसलिए आपने सुना भी होगा कि इन्होंने बहुत ज़्यादा एग्रीकल्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से टेक्नोलॉजीज़ अपनी डेवलप की हैं, drip irrigation and other water saving technologies, और कैसे ये सॉल्टी वाटर जो ओशंस का है, सी का है, उसको कैसे प्योरीफाई कर रहे हैं। एनीवेज, अब सी ऑफ गैलीली और डेड सी के बीच में लिंकेज भी है, ये आपको ध्यान होनी चाहिए। This is nothing but the Jordan river. Jordan river आती तो सी ऑफ गैलीली के ऊपर से है, Sea of Galilee is a fresh water lake. उसके बाद ये नीचे की तरफ आती है, डेड सी में आके इवेंचुअली ख़त्म हो जाती है। Dead Sea is a salt water lake, ये ध्यान रखना। The lowest point on the earth surface पे आपको डेड सी मिलेगा। बोएंसी बहुत हाई रहती है because salt water content बहुत ज़्यादा है और इन्हीं रीजंस की वजह से। और आपने काफ़ी फ़ोटोज़ भी देखी होंगी, जो टूरिस्ट हैं वो आराम से फ्लोट कर रहे हैं विदाउट एनी हेल्प और बुक पढ़ रहे हैं। ये बेसिकली डेड सी की खासियत होती है। तो Sea of Galilee and Dead Sea आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे वेस्ट बैंक आपको ध्यान रखना है, ये जो बड़े वाला रीजन आपको दिखाई दे रहा है वेस्ट बैंक है, पैलेस्टीनियन रीजन। ये गाज़ा स्ट्रिप है। यहाँ पे पीएलओ का इतना रोल नहीं है, यहाँ पर मैंने आपको बताया भी था उस वीडियो में कि हमास का ज़्यादा रोल है, जिसको एक टेररिस्ट आउटफिट बोलते हैं, और हमास ही यहाँ पे ज़्यादा परेशान कर रहा है इसराइल को। ये ऊपर यहाँ पे गोलन हाइट्स है। गोलन हाइट्स तो आ भी चुका है एग्जाम में पहले, UPSC में ही कुछ साल पहले आया था। तो ये रीजन आपको ध्यान होना चाहिए, बेरूत लेबनान के पॉइंट ऑफ व्यू से और इसराइल के पॉइंट ऑफ व्यू से। फिर लास्ट में हम आते हैं टर्की में, जिसकी कैपिटल है अंकारा। इस्तानबुल नहीं है, Istanbul is not the capital of Turkey. काफ़ी लोग सिली मिस्टेक यहाँ पे कर देते हैं। अब यहाँ पे टॉरस माउंटेन, ईस्टर्न टॉरस, ये सब चीज़ें तो हम पढ़ चुके हैं पहले भी, ये आपको ध्यान रखनी है। मेन तो यही माउंटेन याद रखने होते हैं। एनाटोलियन प्लेटो याद रखने की ज़रूरत नहीं है, बट फिर भी आप देख रहे हैं तो पढ़ लो। उसके बाद यहाँ पे कोरोग्लू माउंटेन्स याद रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि टॉरस ही सबसे फेमस है। टॉरस नाम कुछ भी आपको दिखाई दे आप समझ सकते हो कि टर्की की बात हो रही होगी। ब्लैक सी आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ब्लैक सी की सराउंडिंग कंट्रीज एक बार कुछ एटलस खोल के देख लेना। ब्लैक सी के सदर्न रीजन में आपको दिखाई देगा टर्की, टर्की के नीचे आपको दिखाई देगा मेडिटेरेनियन सी, और ब्लैक सी को मेडिटेरेनियन सी से कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे बॉस्फोरस स्ट्रेट है, सी ऑफ मरमरा है, ये बॉस्फोरस स्ट्रेट है, ये सी ऑफ मरमरा है। यहाँ पर आपको डर्डनलिस स्ट्रेट दिखाई देगा, फिर एगन सी आएगा, फिर आप मेडिटेरेनियन रीजन में जाओगे। ये सीक्वेंस सीक्वेंस भी याद होना चाहिए, इनकी लोकेशन भी आपको अंदाज़ा होना चाहिए कि क्या क्या कनेक्ट कर रहा है, किसको कनेक्ट कर रहा है। फॉर एग्जांपल मैं आपसे पूछूं कि बॉस्फोरस स्ट्रेट किसको कनेक्ट कर रहा है, is it connecting the Aegean Sea to the Sea of Marmara? The answer is no. आपको पता होना चाहिए कि बॉस्फोरस स्ट्रेट जो है this is connecting the Black Sea to the Sea of Marmara. आपको पता होना चाहिए जो डार्डनेल स्ट्रेट है this is connecting the Sea of Marmara to the Aegean Sea. ये इंपॉर्टेंट छोटी छोटी चीज़ें जो हैं ये हमेशा आपको काम आएंगी, तो इनको भूलना। आप ये भी ध्यान रख सकते हो यहाँ पे कि जो यूफ्रेट्स रिवर है और जो टिग्रिस रिवर है इनकी शुरुआत यहाँ पे हो रही है टर्की के अंदर, इवेंचुअली ये इराक में जा रहे हैं। मेसोपोटामिया एंशिएंट सिविलाइजेशन के लिए ये रिवर्स बहुत इंपॉर्टेंट थी और ये ड्रेन करती हैं into the Persian Gulf. Iraq की लाइफलाइन है ये रिवर्स। इसकी जो बाउंड्री कंट्रीज़ हैं वो देख सकते हो। देखो यहाँ पर ग्रीस है वेस्टवर्ड रीजन में, बल्गेरिया है, उसके बाद आपको इधर देखो जॉर्जिया के साथ बॉर्डर दिखाई दे रहा है, अर्मेनिया के साथ बॉर्डर मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था Azerbaijan के साथ नहीं है, ईरान के साथ बॉर्डर दिखाई दे रहा है, उसके बाद आपको इराक के साथ बॉर्डर दिखाई दे रहा है, सीरिया के साथ बॉर्डर है, लेबनान के साथ बॉर्डर नहीं है टर्की का। ऊपर ब्लैक सी, नीचे मेडिटेरेनियन सी। तो ये सब चीज़ें थी जो हमें डिस्कस करनी थी पार्ट वन में। पार्ट टू में दूसरे रीजन में चलेंगे। कुछ और भी ऐसे रीजन्स हैं जो कि लेस इंपॉर्टेंट हैं लेकिन फिर भी आपको पढ़ने चाहिए, वो हमने पीडीएफ में पूरे प्लेसेस इन न्यूज़ की पीडीएफ एसपीआर की Samajho Learning app पे आ चुकी है। Samajho Learning app का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ पर जाओ, पीडीएफ डाउनलोड करो, it is free for everyone. उसको अच्छे से पढ़ो और जो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं, जो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन कुछ देनी है पीडीएफ से आगे, वो मैं आपको वीडियोस में दे रहा हूँ। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि वीडियोस में डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत लेंदी हो जाएगी, वो आप पीडीएफ से भी पढ़ सकते हो। I hope you enjoyed watching the video. See you in the next one. The SPR series will continue. Thank you.